PM wani free internet yojana 2020 को कैबिनेट मंत्री की बैठक में मंजूरी मिल गई है। अब आपको किसी भी महंगे डेटा प्लान लेने की आवश्यकता नहीं होगी, क्योंकि प्रधानमंत्री द्वारा PM wani free internet yojana 2020 की शुरुआत की गई है। दोस्तों, जैसे कि आप जानते हैं कि आज हम internet के बिना कुछ भी कार्य नहीं कर पाते हैं, क्योंकि अब सभी चीज़ें ऑनलाइन प्रोवाइड हो रही हैं। लेकिन देश में ऐसे बहुत से क्षेत्र हैं जहां लोगों के पास internet जैसी सुविधा नहीं होती है। अगर internet होता भी है तो उसकी स्पीड इतनी अच्छी नहीं होती है। बहुत सी कंपनियां अपने डेटा प्लान को महंगे तो कर देते हैं, लेकिन उनकी सेवाएं बेहतर नहीं होती है। जब मोबाइल की सुविधा नहीं थी उस समय देखा होगा आपने किसी चौराहे पर टेलीफोन बूथ बनाए जाते थे। अब ऐसे ही पीडीओ बनाए जाएंगे जिससे कि wifi की सेवाएं दी जाएंगी। सरकार द्वारा एक करोड़ डेटा सेंटर को खोला जाएगा। लोगों को बेहतर internet उपलब्ध हो उसके लिए पीडीओ बनाए जाएंगे। वो एक छोटी सी दुकान या एक सीएससी सेंटर भी हो सकते हैं। इसको लेने के लिए उम्मीदवार को किसी भी तरह के लाइसेंस या पैसे देने की आवश्यकता नहीं होगी। आज हम अपने वीडियो के माध्यम से आपको PM wani free internet yojana 2020 के बारे में जानकारी दे रहे हैं। योजना से जुड़ी अधिक जानकारी के लिए वीडियो को अंत तक जरूर देखें। 9 दिसंबर 2020 को दूरसंचार विभाग को पीडीओ के माध्यम से सभी नागरिकों को सार्वजनिक wifi नेटवर्क देने के प्रस्ताव को पारित किया गया था। पब्लिक डेटा ऑफिस के द्वारा सभी को free internet और स्पीड की सुविधा दी जाएगी। PM wani योजना दुनिया की पहली ऐसी योजना होगी जो लोगों को फ्री में wifi दे रही है और उद्योगों के क्षेत्र में क्रांति लाएगी। Prime minister wifi access network interface scheme एक ऐसी योजना बनने जा रही है जो wifi में क्रांति लाएगी, जिससे कि अब आप अपने फ़ोन से ही नहीं बल्कि लैपटॉप, कंप्यूटर के माध्यम से भी wifi कनेक्ट कर सकेंगे। और सभी कंपनी ज़्यादा स्पीड वाला नेटवर्क नहीं देती है, लेकिन ये internet आपको तेज़ स्पीड वाला नेटवर्क दे रही है। सरकार द्वारा 2020 में क्रांति लाने वाली पहली योजना है। Public data office public data office के माध्यम से ही आप तक free internet की सुविधा ले सकते हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं कि आप इसके माध्यम से पैसे भी कमा सकते हैं? अभी सरकार द्वारा हालांकि ज़्यादा कुछ जानकारी इसके बारे में कही नहीं गई है। आप इस पीडीओ को अपनी एक चाय की छोटी सी दुकान या ग्रोसरी स्टोर, जन सेवा केंद्र कहीं भी लगा सकते हैं। आपके क्षेत्र में जितने भी लोगों को internet चाहिए होगा उसमें हर प्रकार के प्लान होंगे, जैसे एक महीने, एक दिन, सप्ताह भर, चाहे एक ही घंटे के लिए आपको internet चाहिए होगा, आप उस हिसाब से कूपन प्राप्त कर सकते हैं।
PM wani free internet योजना 2020। PM वाणी योजना का लाभ लेने के लिए अब आपको किसी भी तरह का शुल्क नहीं देना होगा। यदि आप किसी भी कंपनी संस्थान में कार्य करते हैं या आपकी कंपनी है, वहाँ internet के उपयोग के लिए आप वहाँ पीडीओ लगा सकते हैं। हमारे देश में बहुत सी ऐसी जगह गली नुक्कड़ है जहाँ internet की सुविधा नहीं है। ऐसे में उन्हें अपने काम करने को लेकर काफ़ी असुविधा होती है, लेकिन PM wani free internet योजना का लाभ ले सकते हैं। हमारे देश के पूर्वी राज्य असम, मिजोरम जैसे कुछ राज्य हैं जहां कुछ जिलों में बिल्कुल internet उपलब्ध नहीं है, क्योंकि वहाँ नेटवर्क नहीं होते। ऐसे में योजना के तहत वहाँ के गांव में फोर जी के टावर लगाए जाएंगे और स्कूल छात्रों, ऑनलाइन कंपनियों में काम करने वाले, कॉलेज में अध्ययन करने वाले छात्रों को इसका बहुत लाभ होगा। PM wifi access network interface के लाभ। योजना के शुरू होने से नागरिकों को बहुत सी सुविधाएं उपलब्ध होंगी जो निम्नलिखित हैं। अब free internet का लाभ पूरा देश ले सकता है। जहां internet की सुविधा नहीं है वहां फोर जी नेटवर्क लगा के उम्मीदवारों को लाभ पहुंचाया जाएगा। यहाँ सभी internet कंपनियां काफ़ी महंगे डेटा प्लान बताते हैं और उसमें internet की इतनी अच्छी स्पीड भी नहीं होती है। जो भी उम्मीदवार ये पीडीओ लगाएंगे उनके पास आय के साधन प्राप्त होंगे। पब्लिक डेटा ऑफिस के जरिए अब आप काफ़ी अच्छी स्पीड ले सकेंगे और ये फ्री में ले सकेंगे आप। पूरे भारत में सभी राज्यों में लगभग एक करोड़ पीडीओ लगाए जाएंगे। पीडीओ में internet के लिए कई ऐसे ऐप्स बनाए जाएंगे जो पीडीओ तक नेट पहुंचाएगा। ये दुनिया का सबसे बड़ा नेटवर्क होगा जो internet के क्षेत्र में क्रांति लाएगा। जहां अभी कोविड नाइन्टीन के तहत सभी पढ़ाई ऑनलाइन कराई जा रही है, जिसमें आपको काफ़ी अच्छा internet की आवश्यकता होती है और अच्छी स्पीड चाहिए होती है। इस योजना से काफ़ी सुरक्षित internet का उपयोग कर पाएंगे। PM wani free internet योजना में पीडीओ किस प्रकार काम करेगा? केंद्र सरकार द्वारा आने वाले तीन सालों में सभी जगह पब्लिक डेटा ऑफिस लगाए जाएंगे। लगभग एक करोड़ इनकी संख्या होगी। इसके साथ ही यदि आप ये सोच रहे होंगे कि आपको पीडीओ से कैसे free internet मिलेगा, तो आपको बताते हैं, अगर आपके क्षेत्र या गली में दुकान कोई भी पीडीओ लगाता है तो आपको जितने दिन का internet चाहिए होगा उस हिसाब से आपको कूपन लेना होगा। बताया जा रहा है कि इस कूपन की शुरुआत दो रुपये से बीस रुपये तक होगी, जिससे कि आप कूपन के ज़रिए internet को जल्दी एक्सेस कर सकते हैं और काफ़ी अच्छी स्पीड से नेट का प्रयोग कर सकते हैं। इसके साथ ही दूरसंचार विभाग द्वारा ऐप बनाए जाएंगे जिससे कि पीडीओ तक आसानी से internet पहुंचाया जा सके। धन्यवाद। जय।